आज हम बच्चों का पसंदीदा potato bites बनाएँगे। बहुत ही टेस्टी potato bites तो अलग अलग फ्लेवर में बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा तो आप ज़रूर बना के देखें एक बार। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे चार आलू लिए, इसे हमें छिलका उतार के एकदम पतले पतले स्लाइस करने हैं, एकदम पतले स्लाइस करेंगे। तो आलूओं को देखिए मैंने एकदम ऐसे एकदम पतला पतला ऐसे कट कर लिया है और अच्छी तरह से धो लिया है। अब इसे हमें उबालना है। तो यहाँ पे कढ़ाई में मैंने पानी गर्म किया है, अच्छे से गर्म होने के बाद ही इसमें आलू डालेंगे। आलू को हमें बस थर्टी परसेंट ही कुक करना है, यानी एक से दो मिनट के लिए ही कुक करना है। अभी आलू डालने के बाद पानी का जो है टेम्परेचर कम हुआ है तो अभी इसे वापस से अच्छी तरह से उबालने का है। और potato को बस थर्टी परसेंट ही उबालना है, क्योंकि अगर potato bites में आपको क्रंचनेस चाहिए तो आपको बस कम ही उबालना है आलूओं को। तो अभी एक मिनट हो चुका है तो मैं चेक करती हूँ। पतले स्लाइस करने की वजह से ये जल्दी पक जाते हैं। तो देखिए बस इतना ही हमें पकाना है ताकि जब भी हम लोग इसमें फोक्स डालते हैं तो बहुत ज़ोर से प्रेस करके डालना पड़ता है, यानी हमारा बस इतना ही आलूओं को उबालना है। तो गैस बंद करके इसे ठंडा कर लिया है, पानी निकाल के अभी इसे हमें मिक्सर में जार में डाल के बस थोड़ा सा हल्का सा ही इसे बस घुमाना है, एकदम दरदरा हमें रखना है। आप चाहिए तो चॉपर में भी आप इसे बारीक फाइन कट कर सकते हैं। तो देखिए एकदम दानेदार ऐसे मैंने इसे बस एक सेकंड के लिए, एक दो सेकंड के लिए हमें घुमाना है, बस ज़्यादा नहीं, एकदम फाइन पाउडर जैसे पेस्ट जैसे नहीं करना है, बस देखिए ऐसे दानेदार ऐसे रखना है। तो अभी इसे मैं निकाल लेती हूँ। तो अभी इसे मैंने निकाल लिया है आलूओं को। तो इसके हमें दो पार्ट्स करने हैं क्योंकि हमें दो अलग फ्लेवर में बना रहे potato bites इसके लिए। तो इसे दो अलग अलग बाउल्स में निकाल लेते हैं। बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आते हैं, तो आप ज़रूर बनाइए और बच्चों को दीजिए। ये PARTY SNACKS है बच्चों के लिए, कुछ घर में फंक्शन पार्टी हो, बर्थडे पार्टी वगैरह तो बना सकते हैं। तो अभी इसमें डालेंगे दो तीन चम्मच कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर की जगह आप चावल का आटा भी डाल सकते हैं या मैदा भी डाल सकते हैं। तो तीन चम्मच मैंने डाला है कॉर्नफ्लोर और one four T S P black pepper powder और स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। और यहाँ पे एक चम्मच पिज़्ज़ा seasoning या मिक्स ओरेगानो हर्ब्स भी डाल सकते हैं। एक चम्मच चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे बारीक कट किया हुआ। और इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए हम लोग डालेंगे एक चीज़।
चीज़ क्यूब बारीक कट करके या चीज़ स्लाइस भी एकदम छोटे छोटे टुकड़े करके भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे चीज़ क्यूब मैं डाल रही हूँ। ऐसे कस करके डालना है, कद्दूकस करके। बच्चों को चीज़ बहुत ही पसंद आता है तो ये potato bites बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा। किटी पार्टी हो या बच्चों के बर्थडे पार्टी वगैरह हो तो आप इसे ज़रूर बना के देखिए। बड़े बच्चे एकदम प्यार से, चाव से खाएँगे, बच्चों के साथ बड़े भी प्यार से खाएँगे, इतना ये टेस्टी लगता है। अभी अच्छी तरह से कर लेते हैं मिक्स सब चीज़ों को। अभी ये मिक्स हमारा रेडी हो गया तो इसे साइड में रखते हैं और दूसरा मिक्स बनाने लेते हैं। तो इसमें हम लोग डालेंगे वापस से दो चम्मच कॉर्नफ्लोर क्योंकि थोड़ी आलू की मात्रा कम है। और इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक, कटा हुआ धनिया और अभी इसमें हम लोग डालेंगे अलग फ्लेवर के लिए मैगी मसाला। तो एक पैकेट में यहाँ पे मैगी मसाला डालूँगी, बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा ये मैगी फ्लेवर वाला potato bites. तो पूरा पैकेट्स मैंने यहाँ पे डाल दिया है। और इसमें हम लोग अभी ये चीज़ स्लाइस जो है उसे बारीक बारीक कट करके डालेंगे। मतलब आपके पास ऐसे नहीं है कि मोज़रेला चीज़ हो तो वो भी आप डाल सकते हैं। जो भी चीज़ आपके पास अवेलेबल हो तो वो इस आप इस यूज़ कर सकते हैं। और बिना चीज़ के भी ये बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो ये दोनों जो फ्लेवर है तैयार हो चुके हैं। अभी हम इसे सेट करना है। तो यहाँ पे मैंने देखिए थाली को ऑयल से ग्रीस कर लिया है और इसमें हम लोग ये जो है हमारा मिक्सचर उसे डाल के सेट करेंगे। तो यहाँ पे मैं इसे स्क्वायर शेप दे रही हूँ ताकि कट करने में एकदम आसानी और थोड़ा मोटा ही रखना है, क्योंकि potato बाइट जो होते हैं थोड़े थिक और बड़े साइज़ वाले ही होते हैं। तो अभी इसे देखिए मैंने एकदम स्क्वायर शेप दिया है, तो आप भी इसी तरह से स्क्वायर शेप दीजिए। तो ट्रे वगैरह की ज़रूरत नहीं है, बेकिंग ट्रे आप थाली में भी देखिए कितना अच्छी तरह से स्क्वायर शेप दे सकते हैं। तो दोनों फ्लेवर को है ना मैं एक ही थाली में अच्छी तरह से सेट करने वाली हूँ। तो दोनों को देखिए एक ही थाली में मैंने सेट कर लिया है। अभी इसे हमें फ्रीज़र में रखना है। सेट करने के लिए आधा घंटा फ्रिज में नहीं, फ्रीज़र में रखना है। तो इसे मैं आधा घंटे के लिए फ्रीज़र में रख देती हूँ। अगर मेरी दिखाई रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को लाइक्स, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ज़रूर कीजिए और भूलिएगा मत। तो ये आधे घंटे के बाद देखिए मैंने इसे फ्रीज़र में से निकाल लिया है। इसके अभी पीसेस कर, करते हैं तो इजीली पीसेस हो जाते हैं क्योंकि अच्छी तरह से सेट हो चुका है। और आपको स्क्वायर, थोड़े स्क्वायर, थोड़े मोटे साइज़ का ही करना है। देखिए कितने अच्छी तरह से सेट हो चुके हैं और इजीली प्लेट्स में से निकल के भी आते हैं।
तो दोनों तो दोनों को मैंने है ना अच्छी तरह से कट कर लिया। अभी मैंने गैस पे चढ़ाया पैन और उसमें डाला है तेल। तेल को अच्छे से गर्म होने के बाद हम लोग ये potato bites है जो अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे मैं शलो फ्राई कर रही हूँ, आप चाहिए तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। शलो फ्राई करने से भी ये क्रिस्पी बनते हैं। तो यहाँ पे मैं शलो फ्राई कर रही हूँ। तो देखिए एक साइड से अच्छे से फ्राई होने के बाद दूसरे साइड से फ्राई करने रखेंगे। तो कलर देखिए कितना ज़बरदस्त आया है। तो इसी तरह से आप ज़रूर बना के देखिए। तो ये दोनों तरफ से अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं, ज़बरदस्त कलर आ गया है। देखिए तो मैं इसे निकाल लेती हूँ अभी। तो इसे हम लोग एक प्लेट्स में निकाल लेते हैं और जो मैगी मसाले का मैगी मसाले फ्लेवर वाले बाइट्स बनाए थे उसे भी फ्राई कर लेते हैं। इससे भी पहले मेरे चैनल पे PARTY SNACKS अलग-अलग तरह के हैं, तो उसकी भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो वो भी आप देख सकते हैं। ज़बरदस्त टेस्टी ऐसे ये snacks हैं, तो इसीलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन में प्रेस कीजिए ताकि नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। तो ये हमारे तैयार हो गए हैं potato bites, एकदम ज़बरदस्त टेस्टी ऐसे snacks, टी टाइम snacks भी आप इसे कह सकते हैं। तो ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट्स में बताइएगा ये snacks आपको कैसे लगा, और बच्चों को भी बहुत पसंद आने वाला है। अगर आपने इसे एक बार बनाया तो बार-बार बनाएंगे इसे ये potato snacks से।